नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल fantasy दुनिया में। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे R C women versus K S C women's के बीच जो खेला जाएगा बंगाल वोमेन्स टी ट्वेंटी का मैच। गाइस कल्याणी कलकत्ता में होगा ये वाला मैच, जहाँ पे स्कोर बहुत ही कम हो रहा है। हम लोग ना बहुत शॉर्ट एनालिसिस करने वाले, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। लास्ट में कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस मिलेगा एंड मेरा क्या होगा इन्वेस्टमेंट अगर मैं खेला तो। और साथ ही साथ गाइस आप कंफर्म करना कि इसके बाद जो यूरोपियन क्रिकेट लीग का मैचेस का वीडियो आएगा, देखो ग्रुप ए के matches almost done, group B introduce होंगे, फिर सी, फिर डी, फिर ई, पांच ग्रुप रहेगा। तो गाइस बहुत सारे मैचेस, एक सौ चौवालीस मैचेस के videos आपको इस चैनल में मिलेगा। साथ ही साथ इसके बाद शारजा टी टेन के कवरेज भी मिलेगा इस चैनल में। तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना फॉर फ्यूचर अपडेट, वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से या फिर कमेंट सेक्शन वाला लिंक से। एंड गाइस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन वाला बेल दबा लेना। तो हम लोग आते हैं इस मैच में। देखो नब्बे से एक सौ बीस ना एवरेज स्कोर है मेरा मानना है। नौ बजे मैच स्टार्ट होगा एंड क्लियर वेदर रहेगा, मैच पूरा होना चाहिए। यहाँ पर रन ज़्यादा बन नहीं रहे तो हमें ना चार ओवर के बॉलर्स मस्ट भी है। अब ध्यान देना पोजीशन, पोजीशनिंग एनालिसिस करेंगे हम लोग। आर ए सी वोमेन से अगर देखते हैं ना, ये दोनों ओपन करेंगे तो ओपोनेंट के जो पावर प्ले के बॉलर है ना, उनको विकेट ना भी मिल सकता है, क्योंकि ये दोनों इस टीम का प्रमुख बैट्समैन है। ये दोनों ये स्टेट लेवल ज़्यादा खेल चुकी है, अच्छी प्लेयर है। सांसिदा करेंटली इनफॉर्म में, बहुत अच्छा बैटिंग भी किया है, तो यहाँ पे विकेट मिलने के चांसेस कम है। बट इनके जो मिडल ओवर्स है ना, वहाँ पे विकेट बहुत ज़्यादा गिरेगा। मतलब ओपोनेंट के पावर प्ले के बॉलर्स को स्किप कर सकते हैं, मिडल ओवर्स के बॉलर्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी। गाइस दीप रूपा दत्ता भी कुछ ना कुछ बैटिंग कर लेंगी, तो ये टीम का टॉप ऑर्डर अच्छा है। दीपा दास को बैटिंग ठीक ठाक आता है, स्कोर है कुछ ना कुछ, बट इनके बाद जो फिनिशिंग टच है ना वो नहीं दे पाएंगी, तो जिसके कारण विकेट डेथ में बहुत ज़्यादा गिरेगा। तो डेथ बॉलर्स को कैप्टन बना सकते हो आराम से आप लोग। एक और बात, एस इशाक को जनता फिलहाल नहीं लेंगी गाइस, आपकी टीम में ये डिफेंशियल प्ले करेगा। चार चार ओवर डाल रही है तो डिफेंशियल होगा, ऊपर से लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, ठीक है। नीचे से हम लोग बताएंगे तो इस टीम से प्रमुख है मौली मंडल, अनन्या हलदार थोड़े से हिट एंड मिस नेचर के है, जो है अक्सर दो दो ओवर डाल रही है, अपने ओवर्स कंप्लीट नहीं कराएंगी, ठीक है। ओपनिंग बॉलिंग कौन है? धारा गुजर, एस इशाक, मौली मंडल। डेथ में एस इशाक, ए हलदार और एम मंडल करते हुए दिखेंगी। इस टीम से जो इंपॉर्टेंट बात क्या है गाइस, आपको ओपोनेंट जो है ना, उनके बैट्समैन जो है ना बहुत ज़्यादा विकेट लॉस करती है गाइस। एक चीज़ ध्यान देना आर ए सी वोमेन, तो इनके जो बॉलर्स है ना उनको आप ट्राई कर सकते हो, स्पेशली डिफेंशियल होगा इशाक, क्योंकि ऐसे भी डी गुज्जर और एम मंडल सबकी टीम में होंगे, ठीक है। ये थोड़ा सा पास्ट रिकॉर्ड है, आप चाहो तो रिव्यू कर सकते हो, जहाँ पे दो प्रमुख बैट्समैन हैं जो दोनों ओपन करेंगी, मुश्किल है ओपनिंग में विकेट निकालना। फिर दीपा दास भी ठीक ठाक बैटिंग करा लेती है। एस इसाक डिफेंशियल होंगी इस मैच में क्योंकि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, ठीक है। नीचे से अगर हम लोग बताएं तो गाइस इनके बॉलिंग अटैक देखोगे तो थोड़ा जो प्योर बॉलर है ना वो थोड़े से गाइस अनसर्टेन नेचर के है, जहाँ पे मौली मंडल का रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है, उन्होंने इस टूर्नामेंट में अच्छा खेला है। अनन्या हलदार मेरे हिसाब से फिर एक बार आपकी टीम में मौका होना चाहिए, क्योंकि जब विकेट लेंगी बहुत ज़्यादा, बारह मैच में इनका तेईस विकेट है डोमेस्टिक में, ठीक है। अच्छा प्लेयर है, अच्छी प्लेयर है, तो इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। नीचे से के एस सी वोमेन हम लोग अगर बताएं तो ध्यान देना इनके जो बैट्समैन है ना किसी का स्कोर नहीं है, खास करके टॉप ऑर्डर में विकेट गिरता है।
Top three guys completely guys wicket run नहीं बनाया इन्होंने तो यहाँ पे विकेट गिर सकता है। ओपोनेंट के पावर प्ले के बॉलर्स बहुत की रोल प्ले करेगा इनके अगेंस्ट। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कौन आ रहा है? ममता किसको गौहर सुल्ताना मिडल ऑर्डर में अच्छा खेल रही है, मतलब ओपोनेंट्स के मिडल ओवर्स के बॉलर में भी आपके लिए स्किपेबल हो सकते हैं, क्योंकि एक दो ओवर में विकेट लेस जाने से टीम शायद कंटिन्यू ना करे, बट फिर से इनका मिडल लोअर ऑर्डर में विकेट गिरेंगे। मतलब ये टीम अगर बॉलिंग बैटिंग फर्स्ट किया ना तो गौहर सुल्ताना अगर बड़ा स्कोर किया तो ठीक है, अदरवाइज ये टीम अगर बैटिंग फर्स्ट किया ऐसा हो सकता है कि ये टीम बहुत कम रन बनाए। Point one. Point two, Gauhar Sultana आपको पावर प्ले में दो ओवर डालते हुए दिखेंगे। ओपोनेंट के सबसे बेहतरीन बैट्समैन खेलेंगी पावर प्ले में, तो ये विकेट लेस अगर जाएंगी तो आप इनको ना कैप्टन वाइस कैप्टन ना भी बना सकते हो। अगर इस टीम का पहले इनिंग्स में बैटिंग हुआ तो तब क्या होगा, ये टीम शायद अस्सी नब्बे पे ऑल आउट हो जाएंगी, ओपोनेंट चेस कर लेंगी। बट अगर बॉलिंग हुआ तो ये डेथ में भी आएंगी एक ओवर से दो ओवर करने में, और वहाँ पे विकेट जरूर लेके जाएंगी। कौन? गौहर सुल्ताना, ठीक है। पूजा अधिकारी दोनों मैच में बॉलिंग किया बट लास्ट मैच में पिटाई हुआ। गाइस बहुत ज़्यादा अच्छे बॉलर तो है नहीं। पंपा सरकार पी आई मेरे हिसाब से डिफॉल्ट होना चाहिए आपके टीम में, बॉल फर्स्ट बॉल सेकंड दोनों कंडीशन में लेग स्पिनर है और एक्सपीरियंस प्लेयर है, अच्छा प्लेयर है। ये टीम का ना मुझे जो लग रहा है ना बहुत वीक लग रहा है, और बॉलिंग भी बहुत ज़्यादा बॉलर्स यूज़ होती है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बॉलर लास्ट टाइम यूज़ हुआ था, तो सोचो कितने सारे बॉलिंग ऑप्शन होंगे तो हर एक बॉलर को ओवर कटेगा। अनिंदिता पावर प्ले वाले बॉलर, गौहर सुल्ताना पी अधिकारी डेथ में जो बॉलिंग कराएंगे ना, अगर बॉल फर्स्ट होती है तो तीनों मस्ट पिक है, अगर बॉल सेकंड होता है तो गाइस आप यहाँ पे रोटेशन कर सकते हो। ममता किसको मेरे हिसाब से ले लेना बैटिंग सेक्शन से, एक स्टेट लेवल प्लेयर को आप ड्रॉप करना गलत होगा। गौहर सुल्ताना आपकी टीम में एकदम से डिफॉल्ट पिक है। नीचे से प्रियोशी आई जिनका रिकॉर्ड अच्छा है, सत्रह मैच में बाईस विकेट, आप बैक कर सकते हो अपनी टीम में। कैप्टन चॉइसेस में धारा गुज्जर सेफ है मेरे हिसाब से, और गौहर सुल्ताना जनता का ज़्यादा डिफॉल्ट है। मैं मानता हूँ बॉल फर्स्ट होता है तो गौहर सुल्ताना ठीक होंगी, बॉल सेकंड होता है तो शायद थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो। विजी है गुज्जर, कैप्टन है गाइस हमारे गौहर सुल्ताना। फिलहाल मैंने ये रहा मेरा टीम, ठीक है। मैं फाइनल अपडेट अगर मैं पर्सनली इन्वेस्ट किया तो मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। कहाँ पे? टेलीग्राम पे। अगर मैं नहीं उठ पाया तो शायद मैं ना खेल पाऊँ, बट I hope आपका मैच बहुत ज़्यादा अच्छा जाएगा। एंड फ्यूचर के मैचेस में मिलते हैं गाइस टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you yes bye.